जुभा में एक्सक्राइंट में विंडू सर्फ यह सेशी हमriंगा पीडी का दिकनाmmhouse मैं Nations क्या है आप को कैसे करते हैं इस्टाल कैसे करना है कॉन्फिगर कैसे करना इस सारी जनकारी इस वीडियो में इस वीडियो को पूरा आप देखिए आपको पूरा नॉलेज इसमें मिल जाएगा विंडोसर्वर बैक आप के बारे में क्योंकि इस सब वेरी वरी इंपोर्टेंट तो स्टार्ड करते हैं session को और Windows Server Backup होता क्या है यह Windows Server का एक feature है और यह Roll में नहीं रहेगा features में आपको मिलेगा यहां देख सकते हैं Windows Server Backup is a feature that provides backup and recovery यह दोनों चीज़ परवाइड करता है बैकप भी परवाइड करेगा और recovery भी प्रोवाइट करेगा इसी एक बार install कर लेंगे तो backup भी प्रोवाइट करेगा और recovery भी करेगा option for windows server environment administrator can use windows server backup to backup full server system state right और bare metal बहुत सारे backup type है storage volume और specific files and folder और एक bare metal होता है या full server backup जिसे हम बोलते है right as long as the data volume is less than two terabyte मतलब यह two terabyte के अंदर में यह storage होना चाहिए जिसका backup हमें लेनी है तो windows server backup क्या है यह windows server का एक feature है जिससे हम क्या कर सकते है अपने active directory operating system या personal file folder का backup ले सकते हैं और बाद में उसे हम restore या recover भी कर सकते हैं टाइपस आप backup की बात करें यहां देखिए files and folder backup यह backup के टाइपस हैं और volume shadow copy backup system state backup and bear meter backup और इसी को हम full server backup नाम सिच में जानते हैं फाइल फॉल्डर backup की बात करोगर तो normal files या folder है और particular file या folder को अगर आपको लेना है तो वह चीज हम यहां से ले सकते हैं वालिम shadow copy क्या होता है यह यह जो होता है किसी वालिम के अंदर हम उसका shadow copy ले लेते हैं जो भी editing होगा उस particular drive में उसमें वह recover कर सकते हैं system state backup जो होती है यह हमारे active directory ने active directory का backup ले ले लेता है active directory पूरा जो हमारा होता है identity assist wall उसको पूरा backup ले लेता है कोई user कभी डिलीट हो गई unfortunately डिलीट हो गई तो आप उसको restore कर सकते हो without any loss राइट बेर मेटल की अगर बात करें तो यह जो होता है एडी प्लस operating system दोनों को यह cover करता है active directory को भी उसके साथ साथ operating system में अगर कोई file मिस हो गई है तो उसको भी हम यह restore कर सकते हैं इसके द्वारा और अगर आपने full server backup ले रखी है तो यह तो सब जाएगा file folder भी आ जाएगा सब कुछ आ जाता है तो अगर आपके पास इस पैसियस इस्टोरेज है दैन आपको full server backup ले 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 लेना चाहिए कि वाट इस सिस्टम इस्टेट बैक अप इन आक्टिव एक्टिश सिस्टम इस्टेट बैक अप मैंने बोला यह क्या करता है एडी का backup लेके रखता है अक्टिव एक्टिव का पूरा जिसका database जो रहता है वह backup इसमें हो जाएगा राइट जिसमें क्या होता है एंटीडियस की दोनों file एंटीडियस.ditt.log और शिस वाल राइट यह इसकी backup ले लेगा और इसके बाद हम बात करते हैं अब बेर मेटल बैकप इंकल्यूट्स बेर मेटल बैकप में क्या क्या रहेगा इसमें आपका active रैक्टिव भी रहेगा और प्लस operating system भी cover करेगा यह मैं पहले ही बता दिया आपको operating system भी cover करेगा इसमें राइट तो आप बोर सकते हैं यह बेर मेटल इस नतिंग बट फूल सर्वर बैकप इसको फूल सर्वर बैकप भी बोल सकते हैं इसमें file folder भी आ जाएगा और windows server restore हमें कैसे करना होता है या जब एक बार फूल सर्वर बैकप अगर आपने ले लिया जो होता है यह system इस जो active active related है उसको आप कर सकते हो या disaster recovery अगर जैसे आपके operating system में भी कुछ प्रावलम आ गया तो आपको disaster recovery करनी रहती है तो ऐसे हम कर सकते हैं राइट तो यहां कहने का मतलब यह है कि अगर आप backup ले रहे हो एक चीज़ा और जान लेते हैं जो आई है हमार hard disk drive हमारे server के अंदर और इसमें मालो अलग-अलग drive बने हुए है यहां पर मालो यह C drive है system drive है और AD drive या कोई other drive है अगर यहां पर इसका backup आप ले रहे है क्योंकि activity आपको CC में store रहेगा इसके यह क्या हो system reserve होती है तो होता क्या है जब system backup आप लेते हो sorry full server जब backup लेते हो तो यह entire hard disk drive को यह cover करती है full server backup मातब यह C drive जिसमें operating system और सारे लेटेड प्लस data file folder जो भी पूरे hard disk drive को cover करती है तो what I mean to say जब भी आप backup लेते हो तो आपके पास एक external media होनी चाहिए वो जरूरी है external media चाहिए हो आपकी external hard disk drive हो गई या तो कुछ भी हो गया network in fact network में भी आप ले स सकते हो आज के डेट में direct अगर आपके network storage है तो आप direct backup जो है आप network में कर सकते हो network storage में direct इसको store कर सकते हैं ओके नहीं है अभी जो हमारा scenario है मैंने क्या किया एक virtual hard disk ले लिया एक hard disk हमारा यह है एक virtual hard disk ले लिया उसी size का और मैं जो backup लोंगा उसमें store करकी आपको दिखाऊंगा okay so guys हम आपको इसका session दिखाते हैं पैटकल दिखाते हैं कि कैसे windows server backup का एक feature कैसे install करना अपने server role से और उसको कैसे हमें backup लेना कैसे configure करना है अपने कैसे store करना कहां पर और बाद में हम कैसे कोई भी system state है या bare metal है या कोई भी एक चीज़ हम आपको restore करके दिखाएंगे इसको फिर से हम restore करके दिखाएंगे जिसमें कोई user delete करेंगे और इसको फिर से हम restore करके आपको दिखाएंगे फिर से वह अपने जगा पर आ गई होगी तो start करते हैं पैटकल से चन हमारा lab ready रहेगा और मैं आपको दिखाता हूँ सो गाई से देख सकते हैं अप यहां पर यह हमारा सर्वर है एक्चली 2016 सरव नहीं लिया मैंने 2012 सर्वर लिया इसी में एक्टिव एक्टिविटी था जो हमारा money.com है और मैं यहां पर एक OU बनाओंगा और यहां इस OU में इस OU का नाम लिख दिया मैंने टेस्ट राइट टेस्ट बैकप के नाम से लिख दिया टेस्ट बैकप ले लिया इसका नाम से दिया बैकप बैकप टेस्ट इसके नाम से लिख दिया और इसके अंदर हम क्या करेंगे करेंट कपल अफ यूजर तो फिस्ट यूजर क्रिएट मनी तो एक यूजर मैंने बनाया और भी ऐसे यूजर बना लेते हैं और को यूजर हम बना लेते हैं एक और यूजर बना लेते हैं मोना का बना लेते हैं ओके तो मैंने यूजर बना लिए और अब मैं क्या करूंगा सबसे पहले तो हमें क्या करना है बैक अप को और बैक अप इंस्टाल करने इस पहले मैं आपको दिखा देता हूं इस्टोरेज अपना स्टोरेज का लोकेशन देखो हमने क्या किया है यह कर लेते हैं इसी के साइज का जो जिस में मैं स्टोर करूंगा बैक अब यह ब्लैंक है टोटल और इसी के अंदर मैं क्या करूंगा इस्टोर करूंगा अपना जो इमेजर हैगा तो चलो पहले इंस्टाल कर लेतें बैक अप को यहां आड रोल सेंट फीचर में गया और यहां पर रोल आ जाएगा और रोल में हमें नहीं कुछ करना रहेगा एक बार और क्लिक करेंगे तो हम फीचर में चले जाएंगे और वहीं पर हमें मिलेगा बैक अप यह रोल है यहां पर नहीं मिलेगा एक बार और क्लिक करो फीचर और इसी में मिलेगा आपको विंडो सर्वर बैक अप के आप्शन मिलेगा तो विंडो विंडो सर्वर बैक अप जोड़ना पड़ेगा हमें इसमें विंडो सर्वर बैक अप देखो बहुं सारे फ तो इसको हम चेकमा किए और क्या करती है नेक्स्ट कर दिये और कर देंगे इंस्टाल और यह हो जाएगा अभी इस्टाल और इंस्टाल होने के एक्चली यहां देखो एक चीज में दिखाता हूँ अभी यहां पर विंडोस सर्वर बैक अप करके आ रहा हो गा लेडी यहां प तो इसलिए कोई option यहां पर नहीं दिख रहा है और यहां पर इसका पूरा नजरिया चेंज हो जाएगा यहां पर बहुत सारे option और features आ जाएंगे तो फिर से हम आएंगे यहां पर एक बार जब complete install हो जाएगा तो फिर से हम लोग जाएंगे tools में और backup में और वहां so guys यह देखिए windows server backup install हो गया है और इसको मैं close कर दूँगा और जाओंगा tools में और उसी option में जो मैंने click किया था पहले और अब में क्यांतर हो गया देखिए बहुत कुछ बतल गया होगा yes बहुत सारे option आ जाएंगे अब यहां पर जैसे देखो यह backup आ गया और इधर बहुत सारे options आपको मिल जाएंगे आरा सर छुड़ाए yes यहां देखिए और अब हमें backup लेना है तो उसके लिए क्या करना हमें कौन सा backup लेना है यहां देखो कौन सा backup लेना है तो हमें करना है backup once पे click करना है और एक चीज़ और मैं बता दूँ आपको जो company organization होती है उसमें यह Microsoft का backup पार्टी का टूल यूज करते है वेरिटास या लैंडिस्क मैनेजमेंट या फिर पैम टूल राइट ऐसे टूल्स का यूज करते हैं थार्ट पार्टी उसी से backup भी हम करते हैं तो यह भी मॉनिटरिंग के अंदर में ही आता है तो हम क्लिक करेंगे यहां पर नेक्स्ट अभी तो हमारे पास हो नहीं है तो इसलिए मैं यह आप्शन चूज करें यहां देखो फूल सरूर बैक अप में सब कुछ आ जाएगा और अगर कस्टम में जाओगे तो आपको कि लोकल ड्राइव नहीं देख यहां पर देखो यहां पर ड्राइव और दूसलिए क्या है क्लिकि यहां रखना है तो तो इसलिए अ stri क्या है मैं WR ना रखmodernा र colonyसकों क्रेंगे और यहां से söलेड कर सकती हो धो ही ड्राइव यह कई सारी DVD लगेगी one by one नहीं रखना है में तो हम क्या करते हैं यह आपका जो यह ड्राइब यह बिसी के पार्ट है और इसमें सब कुछ लॉस हो जाएगा तो हम रेडि हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है चलो और यह सारी चीजें होने जा रही ही कि लिए प्लाब ला यह सारी तो हम क्या करेंगे क्लिक करतेंगे बैक अप पर और यह बैक अपी स्टार्ट हो गया है और यह कुछ टाइम लगेगा फ्रेंड आप तक हम क्या करते हैं इस वीडियो को स्किप कर देते हैं नहीं तो आप हो जाएंगे बोर और जब यह complete हो जाएगा फिट से हम आके आप दिखा देगे तो गाइस देखे यह backup हमारा complete हो गया है राइट यह देखे complete दिया है और कितना जीबी है कितना story लिए सारा हो गया इसको मैं close करूँगा और इनको भी हम यहां से close कर देंगे और अब हम जाके देखेंगे अपने drive में की backup आया या नहीं इसका image आया यहां पर देखे drive दिखा रहा है मतलब आ गया यह देखे backup इसका यह बट यहां से कोई मतलब नहीं है क्योंकि you cannot read it इसको हम लोग पड़ नहीं सकते तो इसको मतलब backup फूल सरूर हो गया चाहो तो आप कुछ भी जैसे मालो कोई file folder था या फिर कोई data है या operating system में कोई problem आ गई तो कुछ भी आप restore कर सकते हो तो मैं एक्टिव एक्टिव का दिखाना चाहरा हो कि वहीं networking backup वही होता है एक्चली systemistic backup और इंटर्व्यू से रिलेटर्वी question वैसे ही पूछे जाते हैं यह देखें यहां पर आगया और यह हमारा backup करके हमने बना रखा यूजर और मैं क्या करता हूं यह तीनों यूजर को मैं डि डिलीट कर दो आप चलो वहником हम लैंएं डिलीट करें जैन मन करें तो वहीं पोँछ रूख हूँ को भी रिलीट कर दिढहे हैं चैनल प्राइन यहां से शा रिछूव्य को भी डिलीट करना कर सकते हैं और मैं अब क्या करूँगा ट्री स्टोर करूँगा तो उसके लिए कह नहीं जाना विंडो सर्वर बाइक एप में जाना है यह रहा है विंडो sau join backup but होता क्या है यहां पर समयने वाली बात हैिंट्रेस्टिंक बात है यहां से हम रिइस्टॉर करते हैं इसको ठीक है री कवर यहांanne से जागे मोड है और नार्मल मोड में कभी भी रिकवरी नहीं कर सकते हैं तो इसलिए जब हम एक्टिव इंस्टाल करते हैं उसमें DSRM मोड होता है डाक्टिव सर्विसेज रिपेर मोड या रिकवरी मोड राइट तो आपको वो लॉग इन करना पड़ेगा तब हमें रिस्टोर करना पड़ेगा इसको बैक अप लेने के लिए नार्मल मोड में और जब रिकवरी हमें करना रहता है तो हमें DSRM मोड में करना रहता तो इसको क्या करना पड़ेगा हमें सिस्टम को रिस्टोर रिस्टार्ट करना रहेगा मैं इसको रिस्टार्ट करतेता हूं रीबूट कर देता हूँ और रीबूट करके हमें जाना रहेगा DSRAM मोड यहां से अगर आप चाहो तो यहां दे सकते हैं प्लान राइट सिस्टम रिकवरी ऐसा कुछ यहां से दे सकते हैं नहीं देंगे तब कोई प्रवल्म नहीं है सिस्टम रिस्टाट हो जाएगा और यहां पर हमें प्रेस करना रहेगा एफट एफट प्रेस करने से सेप मोड का आप कोई स्क्रीन याद होगा सेप मोड जैसा और नहीं हुआ है अब फिर से रिस्टाट कर देते हैं सो गाइस सिस्टम रिस्टाट करने के पाद आपको एफट प्रेस करना रहेगा और यह सेप मोड जैसे नार्मल हम लोग जाते हैं सेप मोड में तो एफट प्रेस करने से आएगा देखो ही आ गया और इसमें हमें सेलेक्ट करना रहेगा डी असरे मोड तो यह रहा डी असरे मोड आपको देखे स्यत्यक्ति की सर्वीसेश रिपीयर मोड या रिकबरी मोड यही डी असरे मोड होता है तो जब भी आपको बैक अप लिये है और अगर रिकबरी करने कभी भी तो आपको इस मोड में आपको याद होगा जब इस्टाल करते हैं तो वहाँ पे DSRM का पासवर्ट देना रहता है तो उस समय जो पासवर्ट दिये हैं इसके बाद वही पासवर्ट से आपको लॉग इन करना रहेगा यहां देखिए और अब यह DSRM मोड में हमें डोमेन एडमिस्टेटर लॉग इन नहीं होगा लोकल एडमिस्टेटर लॉग इन करना रहेगा और लोकल एडमिस्टेटर लॉग इन करने के लिए हमें डॉट स्लैश एडमिस्टेटर करना रहेगा तब जाके लोकली लॉग इन होगा यह DSRM कि यहीं लोग भूल जाते तो गड़ बड़ जाता नार्मल मोड भी जाके रिकवरी करने लगो गया तो नहीं होगा कभी नहीं होगा यहां दिखे इसको हम री स्टार्ट करेंगे एक्चली वीमवेर में थोड़ा सा प्रॉलम आता है यह वीमवेर के अंदर हम पैक्टिस कर रहे हैं तो कोई टेंशन देने की जरूद नहीं है हमें एंट्री स्टार्ट नहीं करना लॉग आफ करना एक्चली लॉग आफ का आप्चन इसमें अगर रहेगा तो यस कर लेंगे यहां पर हम कि अब को नारमनी कंट्रोल अल डिलीट होता है हाँ यह ले लिए चलो ठीक है अभ है अब यहां देखे डों में एडमिस्टिक्र राह मनी इसमें लोग इन करना में यहां जाना है और इसमें लॉग इन करना रहेगा में dot slash और administrator तो यही जो है dsrm का password यहाँ डालना रहेगा अब जो dsrm का password आपने डाला था उस समय वही यहाँ पे लेगा मैंने admin at 123 डाला था तो यह locally लॉग इन हो जाएगा dsrm mode में बस और कुछ है नहीं कहा नहीं आगे कि आगे आप नार्मल जाके recovery कर देजिए आपका जो भी data जो भी user activity के loss हुए थे जो delete हुए थे सब कुछ आ जाएगा actually activity का user जो delete करते हो आप वो tom storm memory होती है उसमे 180 days रहती है तो कभी भी उसके बीच में हम लोग recover कर सकते हैं देखे safe mode में दिखा रहा है और अब हमें कुछ नहीं direct जाके windows server backup में और backup tool open करके recovery कर देना है सीधे आपका सारा कुछ आ जाएगा tools में जाएंगे और यहां पर हम देंगे windows server backup यह देखों यहां पर यह option आजाएगा और यहां पर हमें backup once पर क्लिक करना है और यह देखो different option में जाना है और क्या full server नहीं हमें क्या करना है यह recovery में जाना है recovery यहां पर sorry backup on नहीं recovery में जाना हमें और कहां पर backup आपका इसी server में या दूसरे लोकेशन में तो हमारा यह backup इसी server में तो इस server और क्या आपको restore file folder करना है क्या करना है full server नहीं लिया तो इसलिए सारा option दे रहा है यहां पर हमें करना है system state backup recovery करना system state पर कर दो यह अपना आ जाएगा सब कुछ तो आइधिंग कि यह ज्यादा time नहीं लगना चाहिए जल्दी हो जाएगा जो recovery हम करते क्योंकि ज्यादा file हमने delete नहीं किया तो ज्यादा file deleted नहीं है एक और डिपेंड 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 डान हाव में फाइल में नंबर फाइल डिलीटेड और लॉस्ट सो उसी के काड़िंगे टाइन लोग लगता है तो गाइस अगर यहां तक सही में आप लोग जो भी वीडियो देखते हुए पहुंचा होगा उसे ही रिक्वेस्ट है कि आप इसको शेर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को